Now students next question देखिए, सॉल्व इस इक्वेशन को हमको सॉल्व करना है where x is not equals to minus four not equals to seven. मैंने आपको कई बार ऐसे क्वेश्चंस बताए, मैंने बोला है कि आपको, आप इसको सॉल्व करोगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा, x का दो वैल्यू आएगा, अगर उन दोनों वैल्यूज में से माइनस फोर या माइनस माइनस फोर या सेवन आ रहा है तो उसको हमें नहीं लेना है। माइनस फोर क्यों क्यों नहीं लेना है? वन अपॉन एक्स की जगह माइनस फोर रखोगे तो minus four plus four one upon zero not defined, और अगर एक्स सेवन रख लेंगे तो seven minus seven one upon क्या जाएगा जीरो not defined, ठीक है। तो बस अब आप इसको चुपचाप सॉल्व करो, ज़्यादा टेंशन है नहीं कुछ। देखिए कितना है equation, one upon x plus four और माइनस क्या है बच्चों, one upon x minus seven, ठीक है, is equals to eleven by thirty. अब आपको याद होगा बच्चों, मैंने आपको क्या बताया था कि इसको ब्रैकेट में ले लो, इसको ब्रैकेट में ले लो, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या करते हैं, इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पर x plus four into x minus seven, ठीक। इसको उठा के यहाँ मल्टीप्लाई करोगे, अब बताओ x minus seven into one कितना आ जाएगा, एक्स माइनस सेवन, और ये वाला माइनस यहाँ कॉपी कर लेंगे, x plus four into one x plus four, okay. और ब्रैकेट में रखिएगा जरूर हमेशा, is equals to eleven by thirty. अगर आप ब्रैकेट में नहीं रखो गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ माइनस लगा हुआ है। Now students इसको सॉल्व करेंगे, x माइनस सेवन, अब आप ये ब्रैकेट हटा सकते हो क्योंकि इसके आगे कोई भी माइनस नहीं है, तो x माइनस सेवन और ये माइनस से ब्रैकेट ओपन करोगे तो x हो जाएगा नेगेटिव और फोर हो जाएगा नेगेटिव, अपॉन में नीचे क्या हो जाएगा, नीचे आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी, चेक कर लीजिए, x into x x square, सही है, और x into minus seven minus seven x, फिर plus four into x plus four x और plus minus minus four seven का कितना हो जाएगा twenty eight, okay, is equals to, अब ध्यान दें बच्चों यहाँ कितना हो जाएगा इलेवन बाय थर्टी, करेक्ट। अब ये x x cancel हो गया और उसके बाद क्या हो जाएगा चेक कर लीजिए, minus seven minus four minus eleven होता है, माइनस इलेवन होता है, ओके, अपॉन में कितना आ जाएगा चेक कर लो, एक्स स्क्वायर तो ऐसे ही रहेगा। उसके बाद बच्चों minus seven minus minus seven plus four कितना होगा, माइनस थ्री हो जाएगा, तो माइनस थ्री एक्स हो गया। उसके बाद minus twenty eight is equals to कितना हो जाएगा इलेवन बाय थर्टी। अब ध्यान दो बच्चों, इतने तो आप लोग भी समझदार हो, ध्यान सुनो, ये इलेवन से इलेवन कट जाएगा, ठीक, तो यहाँ क्या बचेगा वन, और यहाँ भी क्या बचेगा वन, ठीक है, तो minus one minus one upon में कितना आ जाएगा एक्स स्क्वायर और माइनस थ्री एक्स और माइनस ट्वेंटी एट, सही है, is equals to one upon thirty. अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, ठीक, तो कैसे करेंगे चेक करो, इसको ब्रैकेट में बंद कर लो, है ना, और इसको भी, तो this into this, यानी कि इस ब्रैकेट को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, so x square minus three x minus twenty eight minus twenty eight, है ना, ये वाला ब्रैकेट वन से मल्टीप्लाई होगा, फिर इक्वल लगा के थर्टी मल्टीप्लाई होगा माइनस वन से, थर्टी इंटू माइनस वन, ये लो। अब देखो इस पूरे ब्रैकेट को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो यही आ जाएगा, वापस से यही आ जाएगा, कितना x square minus three x minus twenty eight is equals to में बच्चों thirty into minus one minus thirty होता है, सही है। अब इसको पकड़ के लेफ्ट में लेके आओगे तो क्या हो जाएगा प्लस थर्टी, तो एक्स स्क्वायर और minus three x minus twenty eight और plus thirty is equal to zero. Okay, तो अब बताओ प्लस का थर्टी माइनस का ट्वेंटी एट प्लस का टू बचेगा, यानी कि x square minus three x और प्लस का two is equal to zero. बस अब स्प्लिटिंग टर्म से इसको हम सॉल्व कर लेंगे। ठीक, इक्वेशन क्या है हमारे पास, x square minus three x plus two is equal to zero. Okay, check कर लो। अब क्या करेंगे यहाँ से, एक्स स्क्वायर और minus two x minus x और plus two is equal to zero. Check कर लो भाई, माइनस थ्री एक्स को क्या लिखोगे, minus two x minus x, आसान है तो इसमें क्या बताना है ना। उसके बाद इन दोनों में से कॉमन लेंगे x, तो x माइनस टू और यहाँ से कॉमन लेंगे माइनस वन, तो क्या बचेगा x minus two is equals to zero. अब ये फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म क्या कॉमन है, x माइनस टू और क्या बचेगा, फर्स्ट टर्म में x बचेगा और माइनस सेकंड टर्म में वन बचेगा is equals to zero. अब यहाँ से x माइनस टू जीरो रखोगे तो x कितना आ जाएगा टू, और एक बार आप x माइनस वन को जीरो के इक्वल रखोगे तो x कितना आ जाएगा वन। सही है। अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, x टू और वन आ गया, लेकिन आंसर करने से पहले क्वेश्चन में जाके जरूर चेक कर लें कि x क्या क्या नहीं होना चाहिए। x माइनस फोर और सेवन नहीं होना चाहिए, बाकी कुछ भी हो सकता है। तो माइनस फोर और सेवन तो हमारा आया ही नहीं है, हमारा तो क्या आया है चेक कर लो, हमारा क्या है टू एंड वन, तो टू और वन ही क्या है इसका फाइनल आंसर है। ओके स्टूडेंट्स, करेक्ट। और कुछ तो नहीं करने के लिए बोला था इस क्वेश्चन में, नहीं, कर लीजिए।